नमस्कार दोस्तों, आप सभी को हमारे इस Creative Farm Vlog चैनल पर आपका स्वागत है। दोस्तों, आज की इस वीडियो में आपको 10 ऐसी सब्जियों के बारे में बताने वाला हूं जिसको आप खेत में लगाकर अच्छा उत्पादन लेकर अच्छी कमाई कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को शुरू करते हैं। वीडियो शुरू करने से पहले चैनल पर पहली बार हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें। तो दोस्तों, नवंबर और दिसंबर ठंड के महीने होते हैं, जो ठंडी मौसम की सब्जियां को उगाने के लिए उत्तम समय होता है। इस समय में उगाई जाने वाली सब्जियां ठंड को सहन कर सकती हैं और ठंडी तापमान में अच्छी तरह से बढ़ती हैं। यहाँ नवंबर और दिसंबर में उगाई जाने वाली 10 सब्जियों की खेती एक बाई एक करके वीडियो के माध्यम से बताने वाला हूँ। इन सभी सब्जी को लगाकर अच्छा मुनाफा ले सकते हैं। तो चलिए, एक नंबर पर आती है मूली। मूली ठंडे मौसम में तेज़ी से बढ़ती है। इसे बीज से आसानी से उगाया जा सकता है और लगभग चार से छः सप्ताह में तैयार हो जाती हैं। मार्केट में काफ़ी अच्छे भाव में बिक जाती हैं। दूसरे नंबर पर आती है पालक। पालक एक ठंडी मौसम की फसल है जो ठंड में अच्छी तरह से बढ़ती है। इसे सीधा मिट्टी में बोया जा सकता है। इसे लगाकर काफ़ी अच्छी कमाई कर सकते हैं। तीसरे नंबर पर आती है मटर। मटर ठंडे मौसम में बहुत अच्छी तरह से उगती है। इसके पौधे को ठंडी जलवायु की आवश्यकता होती है और मार्केट में बहुत ही आसानी से बिक जाती है और इसके भाव भी बहुत अच्छे मिलते हैं। चौथे नंबर पर आती है गाजर। गाजर ठंडी मिट्टी में बढ़ती है। इसे नवंबर दिसंबर में लगाकर शुरुआती वसंत तक काटा जा सकता है और इसकी मार्केट में डिमांड काफ़ी ज़्यादा होती है। पाँचवें नंबर पर आती है धनिया। धनिया एक लोकप्रिय हरी पत्तेदार सब्जी है जिसे ठंड के मौसम में आसानी से उगाया जा सकता है। सब्जी में हरी धनिया पड़ जाए तो सब्जी का स्वाद ही बढ़ जाता है और यह मार्केट में आसानी से बिक भी जाता है। छः नंबर पर आती है ब्रोकली। ब्रोकली को ठंडे मौसम में उगाना सबसे अच्छा होता है। इसे बीज से उगाया जा सकता है और ठंड में इसकी गुणवत्ता बेहतर होती है। सात नंबर पर आती है पत्ता गोभी। पत्ता गोभी ठंड के मौसम की प्रमुख फसल है। यह सर्दियों में अच्छी तरह से बढ़ती है और ठंडी जलवायु को सहन कर सकती है। ठंड के मौसम में लगाकर अच्छा उत्पादन ले सकते हैं। आठ नंबर पर आती है फूल गोभी। फूल गोभी भी ठंड के मौसम में उगाना आसान है। इसके पौधे को सर्दी पसंद है और यह ठंड में अधिक स्वादिष्ट होती है और इसे नवंबर दिसंबर में लगाकर अच्छा मुनाफा ले सकते हैं।
नौ नंबर पर आती है चुकंदर। चुकंदर एक और ठंड मौसम की सब्ज़ी है, जिसे नवंबर और दिसंबर में उगाया जा सकता है। यह काफ़ी अच्छी variety है, इसे लगाकर अच्छा उत्पादन ले सकते हैं। दस नंबर पर आती है सलाद पत्ता। सलाद पत्ता ठंडे मौसम में बहुत अच्छी तरह से बढ़ता है और इसे जल्दी काटा जा सकता है। ऐसे ठंड के मौसम में लगाकर अच्छा मुनाफा ले सकते हैं। इन सब्जियों को उगाने से पहले यह सुनिश्चित करें कि मिट्टी उपजाऊ हो और जल निकास अच्छी हो। इन सब्जियों की देखभाल और नियमित सिंचाई से आपको ठंड के मौसम में ताजगी भरी फसल मिलेगी। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय जवान जय किसान।